बच्चों हमारी हिंदे की पाढ़ पुस्ता के पद खड़ का पाढ़ तेरा चल रहा था चंदर गैना से लोडती बेर कवीता चल रही थी चंदर गैना से लोडते पुगापते कभी केदा नाम की द्वारा रची थी कवीता है इनका चनम सन 1911 उस्विय में और मुरत 1922 उस्विय में हुई थी कवीता की जो पंक्य है कवीता में कभी ने जन्टर गैना से लोडते रास्ते में जो खेत दिखाई देते हैं उन खेतों में होगी हुई फसल का वढ़न किया है कवी ने उन फसलों का वढ़न करते हुए उन पोधों का मानुवी करण किया है एक बहुत ही सुन्दर रूप से इस कवीता को कवी ने प्रस्तुत किया है एक मनुस्य के रूप में उन पोधों को समझाने का वढ़न किया है कवीता के पंक्य है पास ही मिलकर ओगे है फूल को सिरी पर चड़ा कर रही है, जो छुए यह है, दू हिर्दय का दाने उसको, कवीता लिए पंक्तियों में जो कुछ सब्द आये हैं, पहले हम उन सब्दों को देते हैं, हठीली, हठीली सब्दगार्थ होता है, जिद्दी, हठ, करे, बॉली यहां पर देखार्थ हो जाएगा, सरी, यह बचों यह कुछ सब्द होगे, लचेली, लचक वाली, अब कवी, अलसी के पोधी का वढ़न करते हैं, कि अलसी का जो पोध है, वह बहुत ही जिद्दी है, और अपने जिद्दी सोभाव की कारण हठ पूर्वे को उसने चने के पोधों के वीच में अपनी जगह पना लिए है, कवेने, अलसी के पोधी को क्या का आया है? हटीली जित्ती यह एक विसेशन है कभी एल्सी के पोद्य का मान्यू तरण करते हैं कि एल्सी का जो पोदश होता है वह बहुत ही पतला होता है और हवा की चलने से वे हिलता रहता है फिर सीधा खड़ा हो जाता है और फिर हिलने लग जाता है जिस प्रकार एक की योगती चलती है तो उसकी कमर लचकती है और वह चलते हुए बल खाती रहती है कभी ने अलसे के पोदे को एक लाइका का रूप दिया है और का है कि अलसे का पोदा बहुती ही जिद्धी है अलसी बहुती ही जिद्धी है और उन्होंने हट पूर्वक चने की खेट में चने के पोदों के पास अपनी जग है बना ले है देहे की पतली कमर की है लचीन में अलसे को एक यूती का रोप कवी ने दिया है यूती एक जिसे पतली कमर वाले यूती चमती है तो उसकी कमर लचकती है उसी प्रकार अलसी का पोदा भी हवा के हिलने से वह लचकता है और सीधा खड़ा हो जाता है नीले फूले फूल को सिर पर चड़ा कर अलसी के पोधें के जो फूल होते हैं वो नीले रंके होते हैं कर रही जो छुई है मालो अलसी का पोधा अपने उस नीले फूल को जिस प्रकार एक यूती अपने हाथ में फूल लेकर कर रही क्या कर रही है इजहाल कर रही है अपने प्रेम का जो चुए यार था जिस जो भी वेकर इस फूर को स्वीकार करेगा ये मेरे प्रेम को स्वीकार करेगा जो हिर्दय का दान उसको उसे मैं अपने हिर्दय का दान कर दूंगी या उसे मैं अपने आपको समझ भी कर दूंगी उ से अतना स्वामी माने लूँ आगी थविता की पंक्या हैं और सर्सों की ने पूछो हो गई है सबसे सयानी हाथ पीले कर लिये हैं व्यहां मंड़क में पधारी फाग गाता मास भागूं आ कया है आज जैसे में कवी ने सर्सों के पोधों का भी मान्यूतरण किया है सर्सों को एक यूती की खुमा दी है जो आव सयानी हो गई है अर्था जावान हो गई है में जब एक यूती जावान हो जाती है तो उसकी साधी की जाती है उसी प्रकार सर्सों पे जब परिफ पक्व होकर उस पर फिर फूल आ जाते हैं तो वह एक यूति के हाथ में लगी होई हल्दी की तरह चमकती भी दिखाई देती हैं इसलिए कभी ने सर्सों को एक यूति का रोप देते विए काह है कभी ने कहा यो और सर्सों की ने पूछो, सर्सों की तो बात ही मत करो, हो कई सबसे सेयाने अर्थाज सर्सों की फसल अब पकर तयार हो चुकी है, पकर कटने के लिए तयार हो चुकी है पिली कर लिये हैं जिस प्रकार एक यूती की विवा के समय उसके हाथ पिली की जाते हैं उसके हाथों पर हंगदे लगाई जाती है उसी प्रकार सर्षूभी परिपप फपवे हो चुकी है विहां मंदक में पधारी सुर्षुन की जो फसल खेतों में पके हुई खड़ी है तो ऐसी लग रहा है जैसे कोई यूटी अपने विवा के मंड़क में आ गई है और जब कोई मैजे विवा के मंदक में आती है तो उसका विवा संपत्भ कर होते ही वह अपनेपियर माई की सब्सक्राइब चले जाती है उसी प्रकार भी फब्रुपार कोते हैं अटमेक घ्राईब है हो जाते हैं किस महीने में पार्श खाती है कि दिया भी घाया है बच्चों को आश में जो भौली दिनिये और एककी कटाई होती रहे है और एशंत लग रहा है उसं हां बुन को तक फाम कर दाए है अज़े आ गया है बच्चों यहां तक सभी को समझ में आ गया होगा कि कवी ने अलसी का भी मालिय करण किया है एक नाई का रूप दिया है जो अपने उस नेले फूल का अपने नाई को दान करती है और अपने प्रेम का इजार करती है आगे सर्सों को भी कभी ने एक यूती जान यूती का रूपे दिया है कि जिस परकार एक यूती बड़ी हो जाती है तो उसकी साधी की जाती है और वह अपने सर्सराज चली जाती है उसी परकार सर्सों भी परिपकों होकर तयार हो गई है उसको भी अब किसान काट कर खेतों स घर में ले ज़रेगा धन्यवाद